हेलो दोस्तों PhD का एक निया नोटिविशन आयो हुआ है जो किसांत गाडगे बाबा अमरवती उनुवसिटी से है दोस्तों यह फोर्मली अमरवती उनुवसिटी का नाम से जने जाती है दोस्तों इन्होंने काफी सब्जेट के लिए आवज़न मांगे हैं सबसे पहले हमें इनकी इलिजिविटी देख लेते हैं कि इन्होंने क्या इलिजिविटी वह अगरा मांगी है यह देखे दोस्तों इन्होंने इन्होंने काफी सब्जेट के अंदर बताया है कि कंप्यूटर साइंस स्टेटेक्स बायों टेक्नोलजि जोलोजी बोटनी माइक्रोब्राजी फिजिक्स गेमिट्री और साइचे इलेक्ट्रोनिक्स और साइंस कॉस्मेटिक टेक के अंदर उन्होंने ये एम्टेक से कुछ related कुस्पजेक्ट बताया है और कुछ फार्मासी से related सबजेक्ट पताया है यहाँ पर और आगे इन्होंने language से related सबकु सबखेक्ण पताया है जिनमें कि English, Marathi, Sanskrit, Urdu, Pali and Prakit, Hindi, Prussian and Arabic, इमनेटिस के अंदर उने शोशोलोजी, लो, हिस्ट्री, मुजिक, होम एकोनोमिक्स, फिलोसपी, पॉलिटिकल साइंस, साइकोलोजी, एकोनोमिक्स, जियोग्राफी, पब्लिक एड्मिनिस्रेशन, डॉक्टर बाबा साहिव, अम्बेट कर थोर्ट्स दोस्तों इन्होंने मनेजमेंट के अंदर भी आविदन मंगे हैं, और कॉमर्स के अंदर भी आविदन मंगे हैं, जिनमें की कॉमर्स, अकाउंट इनिस्टेटिक्स, बिजिनस एकोनमिक्स, और एजुकेशन के अंदर इन्होंने बताया है कि एजुकेशन, फिजिकल एजुके योगा के अंदर भी देखें दोस्तों इन्होंने एफलेक्शन फीस के बार में यहां पर बताया है कि ओपन केटिग्री वालों के लिए 1200 फीस रहेगी और रिजर्ब केटिग्री वालों के लिए 700 फीस बताई है और जो हैंडीकैम है उनके लिए कोई भी फीस नहीं है आगे हम कुछ और information देख लेते हैं यह देखें दोस्तों इन्होंने कुछ important date वगर बताई है कि यह application form 20 मा से start हो गया था और 10 अप्रेल तक आप आवेधन कर पाएंगे और इन्होंने आपर कुछ और भी important dates वगर बताई है जिनका link दिया हुआ है तो हम इस पर click करके देखते हैं यह दोस्तों यह दिया पो फोर्म बरने के अंदर कोई प्रशानी आ रहे है तो आप इन पर contact कर सकते हैं यहाँ पर कुछ number दिये हुए है तो आप contact कर सकते हैं यह ए-mail ID भी contact कर सकते हैं कि दोस्तों उमेद करते हैं आपको हमारी यह जानकर यह अच्छे लगी होगी यदि आपक हमारी जानकर यह अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमेरे टेलिग्राम पर भी जोइन कर सकते हैं ऐसे ही पेहचीडी से रिलिटिड ने अपडेट के लिए